जय हिंद दोस्तों, मैं राकेश कुमार, स्वागत है आपका एजुकेशन eGurukul में। दोस्तों अभी जो है एग्जामिनेशन का दौर है, जैसे अभी देखते होंगे आप लोग जो बिहार में जो है ट्रेंड चल रहा है या सेंट्रल लेवल का, तो RRC क्या है, RRC का है ना, तो उसमें क्या है कि आपका एग्ज़ाम चलने वाला है, एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसके बारे में थोड़ा सा आपको हमको चर्चा कर देते हैं। रेलवे रिक्वायरमेंट सेल इसको बोलते हैं RRC को। पहले आरआरबी होता था, रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड होता था, होता भी है, अभी भी है। Group D, I love group D. कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे बच्चे जो है अभी जो अगस्त में आपका एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन निकल चुका है कि किस किस डेट में कहाँ कहाँ चूँकि ऑनलाइन एग्ज़ाम का व्यवस्था है, तो आप लोग सब लोग देंगे। हम लोग जो तैयारी करते थे तो सबसे पहला जो मेरा जो जॉब हुआ था वो टीसी का हुआ था, यानी कि इलाहाबाद बोर्ड में। ऐसे तो आप लोग जानते हैं कि हम सबसे ज़्यादा नौकरी जो है रेलवे में ही लिए हैं, ध्यान रखिएगा, सबसे ज़्यादा अगर जॉब लिए तो रेलवे में ही लिए हैं। कारण क्या था कि वन डे एग्जाम हुआ करता था और उसमें हम लोग जाते थे, एग्जाम देते थे, उसका सिलेबस भी बहुत अच्छा था। दूसरा चीज़ यह है कि हर वीक होता था, हर संडे। आज आपको लगता है कि तीन चार, चार साल, पाँच साल पे एग्जाम होता है, लेकिन हम लोगों का एग्जाम जो होता था ना, हम लोग हर संडे को बुक रहते थे। कभी इलाहाबाद बोर्ड में, कभी कलकत्ता बोर्ड में, कभी जबलपुर, कभी पटना बोर्ड में, है ना। मैं बहुत ज़्यादा बोर्ड में एग्ज़ाम नहीं दिया हूँ, लेकिन जहाँ भी दिया हूँ, एक बार सिकंदराबाद बोर्ड भी गए हुए थे हम, उसमें मेरा ईएसएम का रिजल्ट हुआ, क्योंकि ईएसएम जो एग्ज़ाम इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल मेंटेनर उसको बोलते हैं, तो उसमें मात्र एक ही एग्ज़ाम वो लेता है, लेता था पहले भी, इसलिए यही इलाहाबाद अगर बोर्ड होगा तो दो एग्ज़ाम कंडक्ट करता था। इसमें मेरा फाइनल सिलेक्शन भी हुआ। लेकिन बहुत सारे आज भी, क्योंकि आप लोगों को वीडियो भी अपलोड था, मेरा वीडियो जो है आपको ऑलरेडी जो है अपलोड था, मैंने मेरी कहानी, शीर्षक यही था मेरी कहानी, तो हमने कैसे तैयारी की, मैंने कैसे तैयारी कर रखी, क्या-क्या उसके मायने हुए, क्या-क्या बुक्स हुए, कहाँ-कहाँ से ऑब्जर्व किए, ताकि हर बोर्ड में देखिए आपको बता देते टीसी नहीं, आपको ए एस एम पहले हुआ करता था, A S M, C A, T A, है ना, सी सी जिसको बोलते हैं कमर्शियल क्लर्क, फिर J double A junior account assistant जिसको बोलते हैं, इसमें पाँच दिन का जॉब है। तो ये, ये होता है सीनियर क्लर्क, समझे ना, सीनियर क्लर्क का भी जॉब। एक बार इलाहाबाद बोर्ड में मात्र चार सीट था और वहाँ भी हमने फाइट किया था। लेकिन सीनियर क्लर्क में क्या होता है कि जो भी आपको उसमें टाइपिंग होता था, पता नहीं अभी होता है कि नहीं, नहीं बता सकता, होगा अभी भी होगा। तो सोचे बच्चों को, चूंकि अभी तक से हमने जो है अपनी रेलवे के बारे में कभी किस क्लास नहीं लिए थे, फिर सोचे कि नहीं भाई ग्रुप डी के बारे में बहुत सारे बच्चे जो हैं जो अभी B S S C, B S S C जो है cgl जिसको बोलते हैं थर्ड, इसमें क्या है कि बहुत सारे बच्चे जो फॉर्म फिल किए हुए हैं और सभी लोगों का एग्जाम है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो हम लोग क्या है कि ऑनलाइन टेस्ट और ऑनलाइन क्लास, तो टेस्ट भी चल रहा है और क्लास भी चल रहा है। तो निश्चित तौर पर जो है हम लोग चाहते हैं कि ये तो चल रहा है आपका B S C C G L का चल रहा है, ठीक है, B S C C G L का हम लोग कर रहे हैं कंटिन्यू क्लास, उसमें तीन घंटा का क्लास जो है रेगुलर चलता है। जो मैं जो आपको जीएस पढ़ाता हूँ, साइंस वाले सर अलग हैं और मैथ रीजनिंग के अलग टीचर हैं। तो बहुत सारे बच्चे हमको कमेंट्स किए कि सर थोड़ा सा हम लोग को फोकस करिए ग्रुप डी लेवल पर। तो निश्चित रूप से जो है आपको Edu eGurukul अभी के डेट में जो है सबसे जो है बिहार में आप लोगों को परिचय होगा ही, आप लोग को जानते भी होंगे, क्योंकि bihardaroga कटअप को लेकर के हम प्री का भी दिए, मेंस का भी हंड्रेड परसेंट कटअप दिए, रेलवे का भी हमने कटअप जारी किया था, जो आप लोग का N T P C, अ, अ, फेज, अ, स्टेज जो है आपका फाइव और सिक्स का। लेकिन मेरा चैनल जो है हैक कर लिया गया, डिलीट कर दिया गया, टोटल वीडियोज तीन सौ वीडियोज को डिलीट कर दिया गया। पता नहीं लोगों को मुझसे क्या कोई संदेश देना चाहते हैं, हमने क्या गलतियां की है, ऐसा कुछ दिखाई नहीं। तो दोस्तों किन्हीं को भी अगर जुड़ना होगा तो seven five four one eight three four three और zero three, nine nine three one eight और four three to six three, ये नंबर है। और इसी नंबर पर आप लोग व्हाट्सअप कॉल या आप जो भी आप मैसेज करना चाहेंगे तो निश्चित तौर पर जो है आप लोग को ऐड कर लिया जाएगा। ये जो क्लास जो आपका बिल्कुल फ्री होने वाला है, ये जो क्लास जो होने वाला है बिल्कुल आपका फ्री क्लास होने वाला है। सात तारीख से आपको अनाउंसिंग कर रहे हैं, ठीक है ना, सात यानी परसों, आज पाँच जुलाई है, सात जुलाई से मॉर्निंग में आपका जीएस का क्लास हम लेंगे। और रेलवे का जो मेरा एक्सपीरियंस जो रहा है, जो सफ़र जो रहा है तैयारी करने का और रिजल्ट निकालने का जो मेरा सफ़र रहा है, वहाँ से हम जो है आपको बताने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन देखिए, आपका सिलेबस भी आपको याद ही होगा, जीएस पच्चीस है, साइंस पच्चीस है, मैथ पच्चीस है और रीजनिंग पच्चीस है। तो मैं आपको दावा करता हूं कि अगर मेरा जीएस का क्लास अगर एक बार अगर आप देख लेंगे, कंटेंट जो मेरा आप देख लेंगे, तो निश्चित तौर पर आपको समझ में आ जाएगा कि मेरी कंटेंट क्या है। और मेरा स्लोगन भी है कि मेरी कंटेंट ही मेरी पहचान है। और जो कंटेंट जो हमने जो दिया एज ए अंचल अधिकारी, मैं जो है अंचल अधिकारी के रूप में पोस्टेड हूँ बिहार गवर्नमेंट में, तो आप लोगों को रास्ता दिखा रहे हैं, दिशा दिखा रहे हैं, और उसी दिशा निर्देश के अनुसार आप चलेंगे तो निश्चित तौर पर आपको सफलता मिलेगी। बहुत सारे वीडियोज भी मेरे अपलोड हैं अभी हाल ही में, तो उसको आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। तो 7 जुलाई से आपका जो है कि स्टार्ट हो रहा है, निश्चित तौर पर आप उसको पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा, तो निश्चित तौर पर आपको सफलता आपको मिलेगी ही मिलेगी। और ये जो आपको जो ऑनलाइन टेस्ट और ऑनलाइन क्लास जो है आपका cgl का चल रहा है, उससे भी आप जुड़ सकते हैं, उसमें बहुत आपको बेहतरीन फायदा होगा। दूसरी बात है कि देखिए क्वेश्चन को पढ़ने का लेवल, पढ़ने का पैटर्न है। अब मान लीजिए सपोज आप सिंपल एग्जाम्पल है, बक्सर का युद्ध कब हुआ था? मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि बक्सर का युद्ध क्यों हुआ था, तो क्यों में और कब में कितना अंतर है? 1764, दैट इज वेरी इजी। अंग्रेजों की तरफ से इसमें कौन थे, है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन का लेवल आपको जिस दिन समझ में, जैसे मान लीजिए, मान लीजिए कि लॉर्ड कर्जन के समय में जाकर के 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था, हुआ था ना बाबू, 1905 में 16 अक्टूबर, डेट भी आपको पता होगा। लेकिन हम आपसे क्वेश्चन कर दें कि बंगाल का विभाजन क्यों किया गया था, तो थोड़ा सा अटपटा हो जाएगा। तो कंटेंट जो है मेरा आपको देखना है, और लेवल आप कोई ऐसा मैंने जिस एग्जाम में हम बैठे, रेलवे के एग्जाम में, चाहे बोर्ड में, चाहे कोई भी, मेरा आज तक पीटी का रिजल्ट नहीं रुका है, आपका भी नहीं रुकेगा। तो निश्चित तौर पर फॉलो, जैसे एग्जाम्पल का आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं क्वेश्चन का, जैसे मान लिया सपोज that sir Syed Ahmad Khan का नाम सुने होंगे, नाम सुने हैं ना, सर सैयद अहमद खान। तो सर सैयद अहमद खान जो है आपको उनको सर का उपाधि मिला था। सर सैयद अहमद खान जो है मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज का स्थापना भी हुआ था। मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना 1875 में किए थे। मुस्लिम यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी उसी को बना दिया गया, 1920 में बना दिया गया। उनको सर की उपाधि, क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि नाइटहुड की उपाधि या सर की उपाधि कब दिया गया, तो आपको याद है, बोलिए। उसका सही आंसर होगा 1888। दिखाई दे रहा है क्या होगा? 1888 ईस्वी में जाकर के उनको सर सैयद अहमद खान को सर की उपाधि दिया गया था। बहादुर शाह जफर का नाम सुने होंगे, बहादुर शाह जफर द्वितीय, बहादुर शाह जफर द्वितीय, क्योंकि उस समय मुगल का अंपायर था, मुगल वंश का अंपायर था, उसी के हाथों दिया गया था। हालांकि उपाधियां तो हैं आपका ब्रिटेन की है, लेकिन उसके हाथों दिया गया था। ये क्वेश्चन में कुछ लगता होगा आपको दम है। मान लिया जाए सपोर्ट डेट, महात्मा गांधी की बहुत सारी पत्रिकाएं हैं, जैसे देख रहे हैं इंडियन ओपिनियन, इंडियन ओपिनियन है, यंग इंडिया है, नवजीवन है, हिंद स्वराज है। एक आपको मान लीजिए चार ऑप्शन आपको दे दिए। क्वेश्चन आपको पूछेगा कि इनमें से महात्मा गांधी के द्वारा कौन सी पुस्तक या पत्रिका जो है, पुस्तक मानी एक सीमित शब्दों में लिखा गया है, सीमित शब्दों में। इनमें से कौन सी पत्रिका जो है महात्मा गांधी को सबसे पहले लिखा गया है? नाम तो आपको याद है, इस भी आपको पता नहीं। क्वेश्चन किस लेवल से आएंगे तो इसका आंसर भी आपको हम बता देते हैं। ये जो आपका हिंद स्वराज जो है 1909 में लिखा गया था, और किसके द्वारा लिखा गया था? महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया था। और ये पहली ऐसी पुस्तक है महात्मा गांधी की जिसमें सीमित शब्दों में जाकर लिखा गया है। तो क्वेश्चन किसी किताब में नहीं मिलता है, क्वेश्चन बनाना पड़ता है, क्वेश्चन का लेवल जानना पड़ता है, तब जाकर के आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन का लेवल क्या है, ठीक है ना। तो निश्चित तौर पर हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, बार-बार बताएंगे आपको कि मेहनत कीजिए, हम आपके साथ हैं, ठीक है ना, हम आपके साथ हैं निश्चित तौर पर। उसमें क्या है कि आप लोग का ऑनलाइन क्लास हम परसों दिन यानी कि 7 जुलाई से आप लोग का स्टार्ट कर रहे हैं सुबह मॉर्निंग में ही, और निश्चित तौर पर उसको आप लोग जो है प्रयास करेंगे देखने के लिए, ठीक है। टाइमिंग आपको पता चल जाएगा, ग्रुप भी मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप भी है, मोबाइल नंबर तो आपको मिला ही मिला होगा। तो निश्चित तौर पर दूसरा बात है कि मान लीजिए सपोज डेट नए बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हम बोल रहे हैं, जैसे चंपू क्या है, अगर आ जाएगा मान लीजिए कि चंपू क्या है क्वेश्चन, ये देख रहे हैं ना, ये रेलवे का बहुत हाईलाइट क्वेश्चन है। गरारी क्या है, गरारी क्या है, ये क्वेश्चन देख रहे हैं। हम जब तैयारी करते थे रेलवे बेस्ड तैयारी जब करते थे, वनडे एग्जाम के लिए तैयारी करते थे, ये सब क्वेश्चन आते थे। स्टैगफ्लेशन क्या है, स्टैगफ्लेशन, ठीक है ना। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होता था जो आपको समझ में नहीं आता था कि क्या है। प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको जल्दी किताब में नहीं मिलेगा। हालांकि अब जो किताब जो कुछ कुछ किताब जो आ रहे हैं उसमें सब देने लगे हैं, लेकिन सब एग्जाम में आता था डायरेक्ट, उसमें हम लोग घबरा जाते थे, ठीक है ना। तो ये सब ध्यान रखना होगा आपको, पढ़ना होगा, सीखना होगा। चंपू क्या है, तो चंपू क्या गया है कि गद्य और पद्य ये दोनों का मिश्रण है, गद्य और पद्य का दोनों का सम्मिश्रण है। जैसे ऐसी लागी लगन मेरा हो गई मगन, वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी, महलों में पे चली बन के जोगन चली, रानी दीवानी कहाने लगी। जैसे और भी एग्जाम्पल दे रहे हैं, जैसे आप देखते होंगे तत्वबोधिनी, नाम सुने होंगे आप लोग, तत्वबोधिनी नामक पत्रिका है जिसमें जाकर के राष्ट्रगान लिखा गया था। क्या लिखा गया था? राष्ट्रगान, जिसमें 5 पद्य था। क्या पद्य था? 5 पद, लेकिन प्रथम पद ही मान है, और इसका समय भी आपको याद होगा 52 सेकंड होता है। ये पहले ऐसे शख्स हैं जो इस भारत के नहीं बल्कि एशिया के। अब आपको क्वेश्चन देगा कि विश्व का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान इनमें से कहाँ है? Bharat, Australia, America, New Zealand। तो आपका वहाँ पर लेवल अगर पढ़े होंगे तो जाएगा, और नहीं तो सीधा बिहारियों के पास बहुत दिमाग होता है, option A B C D करके चल देगा लोग बार। तो लेवल आपको, आपको विद इन आपको डेढ़ महीना आपके पास समय बचा हुआ है लगभग। मान लीजिए बहुत सारे बच्चों को चूंकि लगातार एग्जाम होगा, एक दिन में तो होगा नहीं, उसमें क्या है कि कंप्लीटली दो मंथ आप हमसे जुड़िए। आपको सात जुलाई से क्लास स्टार्ट हो रहा है अर्ली मॉर्निंग में, आपका सात बजे क्लास हम लेंगे, सुबह सात से लेकर के साढ़े आठ बजे तक। और रात में जो आपका क्लास जो होगा वो आपको मैथ रीजनिंग का होगा, छः बजे से होगा। मैथ वाले भी सर जो है बहुत ज़बरदस्त टीचर है हमारे फैकल्टी, तो आप पढ़ के देख सकते हैं, वीडियो भी उनका अपलोड है, बोलेंगे तो भेज भी देंगे। टेलीग्राम का भी लिंक, सारा चीज़ EdueGurukul के ही नाम से है। तो EdueGurukul पर हम लोग आ रहे हैं। आपको सात जुलाई से सुबह सात बजे जीएस का क्लास होगा, और रात जो है यानी शाम इवनिंग में छः सिक्स ओ क्लॉक पी एम में आपका मैथ और रीजनिंग का क्लास होगा। और बहुत ही बेहतरीन तरीका से जीएस, और हर संडे को करंट का क्लास लेते हैं दस बजे से लेकर के एक बजे तक, तीन घंटा का कंप्लीटली क्लास मेरा रहता है currentaffairs का। तो निश्चित तौर पर आप लोग एक बार सिर्फ देख लीजिए, उसके बाद आपका माइंड नहीं वाश हो गया तो फिर आप हमको कहिएगा, क्योंकि हम बार बार यही बोलते हैं कि मेरी कंटेंट ही मेरी पहचान है। तो वीडियो भी आप देख सकते हैं, EdueGurukul पर डाला हुआ है। गरारी क्या है, गरारी क्या है बाबू, ये आप लोग देखते होंगे, ये एक पत्ती वाली पौधे का जो नाम है, क्या है, एक पौधे, ये सिर्फ जो है इसमें एक ही पौधा होता है, सॉरी ये पौधे जो है उसमें सिर्फ एक ही लीफ होता है, तो एक पत्ती वाली पौधे का क्या है, नाम है। तो निश्चित तौर पर है ना आप उसको याद करेंगे। हैंडशेक, हैंडशेक पूछता है कि हैंडशेक का संबंध इनमें से किससे है, तो एक लेवल है, आप लोग को ज़्यादा नहीं, आपको, अ, ग्रुप डी लेवल का जो क्वेश्चन, चूंकि हम अभी तक से जो ग्रुप डी का एक भी, हालांकि मैं जो पढ़ा रहा हूँ ये सब बयालीस सौ ग्रेड पे लेवल का ही हम क्लास लेते हैं, ऊपर उससे लेते हैं। लेकिन अगर आप लोग का ग्रेड पे समझ रहे हैं ना, जैसे bihardaroga होगा, ई एस आई हो गया है ना, मार्केटिंग एमओ का हो गया, ठीक है। अब इसमें bpsc के थ्रू जो है बहुत सारे पोस्ट हैं, जैसे कि एम वी आई वगैरह का पोस्ट है, एमओ का पोस्ट है, तो बयालीस सौ ग्रेड पे से स्टार्ट होता है। तो हम इसी लेवल से क्लास लेते हैं और इसी लेवल के ऊपर तक। लेकिन आप लोग का डिमांड है और मेरी कंटेंट आप लोग देखे हैं और बहुत सारे बच्चे हमको बोले हैं कि निश्चित तौर पर सर आपका क्लास जो है बहुत बेहतरीन लगेगा, इसलिए जो है आप लेकर के आइए। और फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई कॉस्ट नहीं, कोई कॉस्ट नहीं है। निश्चित तौर पर जो है seven five four one eight three four three और जीरो थ्री, एक और नंबर है nine nine three one eight four three two six three. निश्चित तौर पर इस पर आप जो है मैसेज या कॉल करेंगे, व्हाट्सअप करेंगे, आपको ऐड कर लिया जाएगा।
तो लेवल जिस दिन आपको पता रह गया ना, निश्चित तौर पर आप उसको पढ़ लेंगे। क्वेश्चन रिजल्ट, रिजल्ट निकालना बड़ा आसान है भैया, बहुत आसान है। ये वो आप लोग गाना सुने होंगे, लता जी का गाना है, तन से तन का मिलन हो ना पाया मगर मन से मन का मिलन कोई कम तो नहीं। तन से तन का मिलन हो न पाया मगर मन से मन का मिलन कोई कम तो नहीं। खुशबू आती नहीं दूर जाती नहीं, इन बहारों को फिर तुम क्यों भुलाते नहीं। कहने का मतलब यही है कि जब ये जो था, पहले जो रेलवे का जो फॉर्म जो था, एग्जाम जो था, हर संडे को हुआ करता था, लेकिन अब क्या है, लड़के लोगों में ऐसा मारामारी है, उनको ऐसा लगता है फॉर्म आएगा कि नहीं आएगा, नोटिफिकेशन आएगा कि नहीं आएगा, जल्द से जल्द उसको हम लोग तैयारी करके नौकरी ले लें। सही बात है, हम भी इसके पक्षधर हैं, लेकिन एज ए राकेश कुमार अंचल अधिकारी आज तक कभी भी ग्रुप डी का हमने फॉर्म नहीं भरा था। लेकिन न्यूज़पेपर में, मैगजीन में, इंटरव्यूज में जब पढ़ते हैं कि आईआईटी किए हुए लड़का जो है, मुझसे भी लड़के जुड़े हुए, आईआईटीएन लड़के जुड़े हुए हैं, और लोग जो है बीएसएससी एग्जाम टेस्ट में और क्लास भी कर रहे हैं, क्योंकि बोलते हैं कि सर आपका कंटेंट जो है ज़बरदस्त है। तो निश्चित तौर पर जो है आप लोग मिलिए, मेहनत करिए और बहुत आपको फ़ायदे होंगे। और फ़ायदे कैसे होंगे, आप लोग दो चार वीडियो जब देख लीजिएगा तो निश्चित तौर पर समझ में आपको आ जाएगा। जैसे मान लीजिए एटक है, ए I T U C, बहुत लोगों को ये नहीं पता है कि सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है। 25 क्वेश्चन पूछेगा, साइंस में 25 यानी 50 आपका दोनों मिलाकर के जीएस है, लेकिन आपको सेक्शन तो पता होना चाहिए ना कि क्या पूछेगा। उसमें से 10 क्वेश्चन आपका करंट कराएगा, बाकी बचा 4, पॉलिटी से 7-8 क्वेश्चन रहेंगे। तो पॉलिटी में आपका कम से कम 50 लेसन है, चैप्टर है, 50 में से पढ़ना क्या है, 7-8, उसी से बार-बार आपको क्वेश्चन जो रिपीट करता है। मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री में आपका 3 सेक्शन है, एंसेंट है, मेडाइवल है, मॉडर्न है। अगर किसी युद्ध से, लड़ाई से अगर बात करेगा तो सीधी चल जाएंगे आप मेडाइवल में, मध्यकालीन भारत में। First battle of Panipat, second battle of Panipat, first battle of Tarain, second battle of Tarain, Chausa का युद्ध, यही पूछेगा ना, हल्दी घाटी का युद्ध। मूवमेंट की बात करिएंगे, आंदोलन की बात करेंगे तो चंपारण आंदोलन है, असहयोग आंदोलन है, है ना। फिर आपका खिलाफत मूवमेंट भी है, सविनय अवज्ञा आंदोलन भी है, भारत छोड़ो आंदोलन भी है। आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, पूछेगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज्य का मांग किया गया? 1906 दादा भाई नौरोजी कलकत्ता।
तो सिंपल लैंग्वेज में पढ़िए, मेहनत करिए और हम आपके साथ हैं और बहुत ही मजा आएगा। तो 7 तारीख याद कीजिएगा, 7 जुलाई, 7 जुलाई सेवन ओ क्लॉक जीएस का क्लास। आइए राकेश लाल के साथ मिल करके हम लोग पढ़ते हैं और एक नया जो है एक इतिहास रचते हैं एजुकेशन eGurukul चैनल पर। तो जो लोग अभी तक से चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किए होंगे, न देखे होंगे, तो निश्चित तौर पर जो अगर पहली बार देखते होंगे तो बिल्कुल पीछे वीडियो देख लेंगे। उसके बाद आप लोग लाइक भी कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, हम आपके साथ हैं। जय हिंद से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जय हिंद का नारा जो सुभाष चंद्र बोस द्वारा दिया गया था, दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा उन्हीं का है, फॉरवर्ड ब्लॉक उन्हीं का है। 1925 में मांडले जेल गए थे, कलकत्ता के महापौर का चुनाव भी लड़ते, यानी कि महापौर भी बने थे। तो निश्चित तौर पर जो 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, 1939 में पुनः अध्यक्ष बने थे, लेकिन पुनः जाकर के कांग्रेस ने त्यागपत्र दे दिए थे और उनचालीस में जाकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया। सिंपल भाषा में पढ़िए, बढ़िया से पढ़िए, और मैं आपके लिए बेहतरीन जो है टॉपिक लेकर के आ रहे हैं ओनली फॉर ग्रुप डी के लिए। और आपका पेडअप जो मेरा क्लास जो चल रहा है, आपका कह सकते हैं सीजीएल थर्ड का, उसमें आपको बहुत फायदे होंगे। ठीक है, मिलते हैं हम लोग 7 जुलाई को अर्लिंग 7 बजे। इनकलाब जिंदाबाद।